बेहद गरीब परिवार में जन्मा एक लड़का जब बड़ा होता है तो बड़े होकर वो बस का कंडक्टर बन जाता है। बसों में जब लोगों से किराया मांगता था तो लोगों को उसकी बातें बहुत पसंद आती थीं। वहीं से लोग उसे कह दिया करते थे कि भाई तुम ऐसे बातें करते हो जैसे कि कोई संत हो, कोई बाबा हो। उसके बाद वो लड़का बाबा बन जाता है। लोगों को उसकी बातें बहुत ज़्यादा पसंद आती थीं। धीरे धीरे करके उसका साम्राज्य बड़ा होता चला जाता है। साम्राज्य बढ़ रहा था तो दुश्मनी भी बढ़ रही थी, और दुश्मनी के साथ साथ जो लोग उसकी बात मानते थे वो तो ठीक रहते थे, और जो बात नहीं मानते थे उन्हें वो खामोश कर दिया करता था। लेकिन उसको खामोश करने के लिए एक ऐसी प्लानिंग की जाती है कि जिसकी प्लानिंग की चर्चा आज भी पूरे उत्तर प्रदेश और बिहार में होती है। यदि इस घटना को लोग याद करते हैं तो शायद ही किसी संत, किसी बाबा पर आज तक इतनी सारी गोलियां चलाई गई थीं। ये कहानी वाकई अपना आप में बहुत खौफनाक है, बहुत भयानक है। उस बाबा को लोग आज भी तरह तरह के नामों से बुलाते हैं जिसने एक नहीं कई सारे बड़े बड़े पाप किए थे। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है बिहार प्रदेश का एक ज़िला है गोपालगंज। दरअसल बात कर रहा हूँ 11 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी की। डीएम माहेश्वर प्रसाद नारायण शर्मा, उनका भाई आया हुआ था परेश प्रसाद शर्मा। जैसे भाई को देखते हैं बड़ा खुश हो जाते हैं। खुश होने के बाद कहते हैं ठीक है चलो घर चलते हैं। 11 अप्रैल की ये बात थी, दोपहर का एक बजा था। जो इनका ऑफिस है वो फर्स्ट फ्लोर पे होता है। दोनों भाई आगे पीछे चल रहे थे। इनका अर्दली होता है हरिशंकर राम। तो ये जैसे ही सीढ़ियों से उतर रहे हैं तो सबसे पहले आगे डीएम साहब होते हैं, माहेश्वर प्रसाद नारायण शर्मा। अभी वो उतर ही रहे थे कि आवाज़ लग जाती है कि डीएम साहब आ रहे हैं, उनकी गाड़ी लगाइए। डीएम साहब की गाड़ी लग जाती है, तुरंत ही आवाज़ लगती है डीएम साहब। जैसे ही डीएम साहब को आवाज़ लगाई जाती है तुरंत ही पीछे से एक बम मारा जाता है फेंक के, और वो बम फट जाता है। बम फटता है, डीएम साहब के चीथड़े उड़ जाते हैं, शरीर के अलग अलग हिस्से गिर जाते हैं। डीएम साहब पर बम मारना कितनी बड़ी बात हो जाती है। बस शोर मच जाता है, चीख पुकार मच जाती है, हंगामा खड़ा हो जाता है। एक व्यक्ति है जिसने बम मारा था, वो अपना थैला फेंक कर वहां भाग जाता है। भाग रहा था, लोग उसके पीछे भाग रहे थे, आवाज़ लगाते हुए कि पकड़ो इसको, इसने डीएम साहब को बम से उड़ा दिया है। भीड़ लगातार बढ़ रही थी, उसके पीछे पीछे दौड़ रही थी। अभी वो कुछ ही दूर गया था और कुछ ही दूरी पर जब पहुंचा तो लोगों ने उसको पकड़ लिया। उसको लोगों ने मारना पीटना शुरू कर दिया और मारते पीटते उसी जगह पर लेके आ गए जहां डीएम साहब की लाश पड़ी हुई थी। अर्दली मामूली रूप से घायल हो जाता है। जो डीएम साहब के सगे भाई होते हैं परेश प्रसाद शर्मा, वो भी मामूली रूप घायल हो जाते हैं। अब उस व्यक्ति को लाया जाता है, उससे पूछा जाता है कि भाई तुमने इन्हें डीएम साहब को क्यों मारा है, क्यों तुमने इन्हें बम से उड़ाया है? तो वो मुस्कुराता हुआ हंसते हुए कहता है कि जो मेरे बाबा को परेशान करेगा मैं उसे कैसे छोड़ दूंगा। उस व्यक्ति का नाम होता है परमहंस यादव। परमहंस यादव ने मुस्कुराते हुए जब ये बात कही तो लोग वाकई हैरान हो जाते हैं कि बाबा कौन है भैया बाबा। तभी पुलिस इस मामले की जांच पड़ताल में जुट जाती है। जब उससे पूछा जाता है कि तुम्हें बम कहाँ से मिला, तो बोला कि ये बम मिला है मुझे सादिक मियाँ के रिश्तेदारों ने अवेलेबल कराया है और मैं बाबा के लिए काम करता हूँ। बाबा जो होते हैं जिनका नाम संत ज्ञानेश्वर परमहंस महाराज, जिनका असली नाम होता है सदानंद त्रिपाठी। दरअसल ये उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है देवरिया, पिपरा भुवाल थाना बघोच घाट, वहाँ के रहने वाले थे। बेहद गरीब परिवार में जन्मा ये बालक जब थोड़ा बड़ा होता है तो बस का कंडक्टर बन जाता है और जब जब ये लोगों से किराया वसूलता था तो लोगों को इसकी बातें बहुत पसंद आती थीं। कई लोग कहते थे ऐसे बात करते हो जैसे क्या कोई संत हो, कोई महाराज हो, कोई बाबा हो। यही बातें उसकी अच्छी लगती थीं, ये और अच्छे तरीके से बात करने की कोशिश करता था। इसकी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन 1975 में इसकी माँ का देहांत हो जाता है। माँ मर जाती है, तब ये अपने इस देवरिया को छोड़कर हमेशा के लिए बिहार की तरफ रुख करता है। जब बिहार की तरफ रुख करता है तो बिहार में पहुंचता है, वहाँ किसी बाबाओं के बीच में जाता है, उनसे कुछ ज्ञान प्राप्त करता है। और ज्ञान ज्ञान प्राप्त करने के बाद ये भी बताया जाता है कि ये बाबा बनने से पहले देवरिया के न्यायालय में ही प्रैक्टिस किया करता था, वकालत किया करता था। अब यहाँ से सीधा जब गोपालगंज पहुँच जाता है बिहार के, वहाँ जाने के बाद एक बागरा गांव होता है, वहाँ पर एक एकड़ ज़मीन पर ही कब्जा कर लेता है और इसी एक एकड़ भूमि पर ये अपना बहुत अच्छा सा एक आश्रम बनाता है। कुटिया होती है, वहाँ पर बागान लगाए जाते हैं, पशु भी पाले जाते हैं, गाय वगैरह। और यहीं पर वो प्रवचन दिया करता था। प्रवचन देने में बस एक बात कहता था कि सात दिन तक तुम मेरी बातें सुनो, अपना तन, अपना मन, अपना धन, ये सब त्याग कर, जो तन मन धन त्याग कर मेरी बातें सुनेगा, बिल्कुल पूरी पूरी तरह से त्यागना है। देख लेना कि सातवें दिन उसको भगवान के दर्शन हो जाएंगे, साक्षात भगवान दिखाई दे जाएंगे। अब जो लोग बातें मानते थे तो उन लोगों को तन भी त्यागना पड़ता था, धन भी त्यागना पड़ता था और मन भी त्यागना पड़ता था। जो बातें नहीं मानते थे वो दूर चले जाते थे। जिसने ये त्यागा वो खाली हाथ हो गया, वो बर्बाद हो गया, और जिसने ये नहीं त्यागा वो अपना काम में लगा रहा। लेकिन बर्बाद कोई नहीं हो रहा था तो बाबा नहीं हो रहा था। बाबा के पास अकूत संपत्ति इकट्ठी होती चली जाती है। धीरे धीरे बाबा का वर्चस्व बढ़ता चला जाता है। लेकिन जिस भूमि पर, जिस एक एकड़ भूमि पर उसने अपना आश्रम बनाया था, वो एक एकड़ भूमि विवादित होती है। उसको लेकर लगातार शिकायतें होती चली जाती हैं।
शिकायत हो रही थी, शिकायत होते होते बात डीएम तक पहुंचती है। डीएम इस मामले को गंभीरता से लेते हैं और गंभीरता से लेने के बाद यहाँ पर छापेमारी कराते हैं। छापेमारी कराई जाती है तो पता चलता है कि इस आश्रम के अंदर 26 लड़कियां, जो एक से बढ़कर एक खूबसूरत लड़की होती है, जो कि बाबा की सुरक्षा में लगी होती थी, बाबा की सेवा क्या करती थी। यहाँ पर यौन संबंधी ऐसे कुछ उपकरण पाए जाते हैं जिनसे क्या प्रेगनेंसी वगैरह को रोका जाता है। यहाँ पर हथियार भी थे और यहाँ पर बम भी होते हैं। ऐसे बम बनाए जा रहे थे जो क्या लड़ाइयों में काम आते हैं, युद्ध में काम आते हैं। जब इस बात की पुलिस को पता चलती है, पुलिस इस मामले को गंभीरता से लेती है, मुकदमा दर्ज कराती है, बाबा को गिरफ्तार करने के बाद सीधा जेल भेज देती है। गोपालगंज की जेल में बाबा बंद हो जाते हैं और वहीं से बताया जाता है कि बैठे बैठे एक प्लानिंग करते हैं डीएम साहब को हमेशा हमेशा के लिए मौत की नींद सुलाने की। और इस बात की जिम्मेदारी ली थी परमहंस यादव ने। जब परमहंस यादव पकड़ा जाता है तो सीधा सीधा वो कहता है कि सदानंद त्रिपाठी संत ज्ञानेश्वर परमहंस महाराज जी के द्वारा भेजा हुआ हूँ, उन्हीं की जो परेशान किया था डीएम साहब ने, इसीलिए मैंने इस घटनाक्रम को अंजाम दिया है। पुलिस एफआईआर दर्ज करती है, लेकिन बिहार की सरकार को लगता है कि शायद इसमें पुलिस ज़्यादा अच्छे से जांच नहीं कर पाएगी। डीआईजी इस मामले की जांच दे देते हैं सीआईडी को, और सीआईडी के ऑफिसर होते हैं भोला दास। मामले की जांच करते हैं। जांच करने के बाद इसमें इस परमहंस संत ज्ञानेश्वर और कई लोगों के खिलाफ चार्जशीट भी दाखिल की जाती है। मामला कोर्ट पहुंचता है और जब जिला जज इस मामले की सुनवाई कर रहे थे तो बताया ये भी जाता है कि जिला जज पर भी बम से हमला कर दिया था। हालांकि उनकी किस्मत अच्छी थी जज साहब की, वो बच जाते हैं और जितने भी आरोपी पाए जाते हैं इन सभी आरोपियों को फांसी की सज़ा सुनाई जाती है। मामला फिर ऊपरी अदालत जाता है। जब ऊपरी अदालत पहुंचता है तो निचले अदालत का फैसला बदल जाता है। अब यहाँ पर ऊपरी अदालत के नज़र में एक ही दोषी था जिसका नाम परमहंस यादव होता है। अब परमहंस यादव को सज़ा सुनाई गई थी फांसी की सज़ा। फिर ये और ऊपरी अदालत जाते हैं, वहाँ भी इन्हें कोई रिलीफ नहीं मिलता। बात राष्ट्रपति तक पहुँचती है, राष्ट्रपति भी इनकी फांसी की सज़ा को बरकरार रखते हैं। और साल 1988 में भागलपुर एक ज़िला लगता है बिहार का, वहाँ की जेल है शहीद जुब्बा साहनी केंद्रीय कारागार में इन्हें फांसी की जो तारीख मुकर्रर थी उसी दिन तारीख में फांसी दी जाती है। दिल्ली और कलकत्ता से दो जिल्लाद बुलाए गए थे ताकि इन्हें फांसी दी जा सके। जब फांसी दी जा रही थी तो बताने वाले ये बताते हैं कि इस व्यक्ति को ज़रा सा भी अफसोस नहीं था। वो कहता है कि मैंने अपने भगवान, मैंने अपने ईश्वर संत ज्ञानेश्वर महाराज के लिए ये कदम उठाया है और मुझे इस बात का बिल्कुल भी अफसोस नहीं है। आखिर तक ये ऐसी बोलता है, लेकिन जब बात ऊपरी अदालत में जाता है तो ऊपरी अदालत में इनके खिलाफ कोई भी सबूत इकट्ठा नहीं हो पाए थे, इसलिए उन्हें बाइज्जत बरी करना पड़ जाता है। संत महाराज और जो कई लोग थे, जैसे सादिक मियाँ का नाम भी आता है कि उनके भी रिश्तेदारों ने इसमें बम उपलब्ध कराए थे।
अब आगे कहानी जब ये बेइज्जत बाइज्जत बरी हो जाते हैं, इन पर कोई, इनके दामन पर कोई दाग नहीं मिलता संत महाराज के, तो इनका फिर वर्चस्व और बढ़ने लगता है। लेकिन वर्चस्व तो बढ़ता है, डीएम साहब की हत्या के बाद इन्हें ये इलाका छोड़ना पड़ जाता है। अब ये बिहार छोड़कर वापस अपने उत्तर प्रदेश में आते हैं और उत्तर प्रदेश में जगह जगह जाकर अपने प्रवचन देते थे। वही इनका एक काम था कि तुम अपना तन मन धन त्यागो और त्यागने के बाद भगवान के दर्शन करना चाहते तो सात दिन तक मेरी बातें सुनो, सात दिन में अगर भगवान के दर्शन ना हो तो फिर कहना। ऐसे धीरे धीरे करके इनके उत्तर प्रदेश, बिहार, नेपाल, हर जगह पर इनके जो अनुयायी थे वो बढ़ते चले जाते हैं। बताया जाता है कि जब नेपाल गए थे तो इन्होंने जय नेपाल का नारा भी दिया था। इस बात को लेकर काफ़ी बवाल मच जाता है। लेकिन इसी बीच में ये काम करते थे जो देश के जाने माने संत थे, महाराज थे, बाबा थे, जो जिनकी बहुत ज़्यादा पहचान थी, ये खासकर उनको निशाना बनाकर, उनके टारगेट बनाकर ये हमेशा उन्हें नीचे दिखाने की कोशिश करते थे। अपने प्रवचन में उन्हें बुरा भला कहते थे और जैसे जैसे उन्हें बुरा भला कहते थे वैसे वैसे इनका नाम तेज़ी से उभर रहा था। इन्होंने तुलसीदास जी को भी नहीं बख्शा, उनके बारे में भी इन्होंने अनाप शनाप तरीके की बातें की और ऐसे बढ़ते बढ़ते साल उन्नीस सौ चौरानवे में यूपी का मझवारा एक गांव लगता है, वहाँ पर ये एक आश्रम की शुरुआत करते हैं। धीरे धीरे आश्रम बढ़ने लगता है, लेकिन आश्रम की जो ज़मीन थी फिर से विवादित होती है और इस विवादित ज़मीन को लेकर आए दिन कोई ना कोई मुकदमाबाजी, कोर्ट कचहरी के चक्कर चल रहे थे। लगातार चलते चलते ऐसे ही साल दर साल बीत जाते हैं और नवंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है, बड़ी संख्या में लोग इकट्ठे होते हैं, सीधा आश्रम पर चढ़ाई कर देते हैं, आश्रम को पूरी तरह से तहस नहस कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। और जब ये बात बाबा को पता चलती है तो बाबा बहुत गुस्से में आ जाते हैं। बाबा के साथ एक और बात थी कि बाबा अपने आश्रम पर ऐसे कई बड़े-बड़े पहलवान रखते थे जो बाबा की बातों को हाँ हाँ करते थे, उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है। और जो बाबा के यहाँ पर आश्रम में लड़ने की कोशिश करता था, चाहे वो गोपालगंज का हो या मझवारा का हो, ये पहलवान उस व्यक्ति को मार मार के सीधा कर दिया करता था। तो इसलिए किसी के अंदर हिम्मत भी नहीं होती थी कि वो बाबा के इर्द गिर्द भी पहुँच सके। और बाबा ने अपनी एक बहुत बड़ी टीम तैयार कर ली थी। उस टीम के अंदर लेडी कमांडर हुआ करती थी, लड़कियाँ होती थी ज़्यादातर। बताया जाता है कि उनके पास आधुनिक हथियार भी हुआ करते थे ताकि वो बाबा की सुरक्षा कर सकें। अब ऐसे ही चलते चलते जब साढ़े तीन महीने का समय बीत जाता है, 21 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को इन्हें किसी ने खबर दी थी कि इस पूरे आश्रम को तहस नहस कराने के लिए कोई और नहीं बल्कि इसौली के विधायक इंद्रभद्र सिंह ये हैं शामिल। बाबा एक प्लानिंग करते हैं और प्लानिंग करने के बाद ये एमएलए पर 21 जनवरी 1999 को किसी ने बम फेंक के मार दिया। ठीक वैसे ही बम फेंक के मारा था जैसे डीएम साहब पे मारा था। डीएम साहब के चीथड़े उड़ जाते हैं, ठीक वैसे ही विधायक के भी चीथड़े उड़ जाते हैं। विधायक मर जाता है और विधायक मरने के बाद जैसे भी विधायक को मारकर वो बम फेंक कर भाग रहा है आदमी, तो पब्लिक पीछे पीछे भागने लगती है। पब्लिक पीछे पीछे दौड़ रही थी। आखिरकार पब्लिक ने उस आदमी को भी पकड़ लिया, दबोच लिया। दीनानाथ यादव उर्फ साधु यादव उस व्यक्ति का नाम होता है। उससे बातचीत की जाती है तो पता चलता है कि वो किसी और का नहीं बल्कि उन्हीं बाबा का चेला होता है। पब्लिक को गुस्सा आता है, उसे भी बहुत ज़्यादा कूटते हैं, पुलिस में एफआईआर दर्ज करा कराई जाती है। जो विधायक का बेटा होता है वो एफआईआर दर्ज कराता है और इंतज़ार किया जाता है कि कानून इस मामले में कुछ ना कुछ कड़ी से कड़ी सज़ा देगा, कड़ी से कड़ी मतलब सज़ा देगा तो इंसाफ मिलेगा। इंसाफ के लिए विधायक के बेटे लड़ाई लड़ रहे थे, लेकिन साल दर साल बीत जाते हैं। आपको तो पता ही है कि किस तरह से निचली अदालतों में कई कई साल बीत जाते हैं, ऊपरी अदालत हो, राष्ट्रपति हो, कई कई साल बीतने के बाद भी इंसाफ मिलता नहीं है। लेकिन 10 फरवरी 2006 को बाबा इलाहाबाद के कुंभ मेले में अपना एक आश्रम बनाया हुआ था, अपना एक कैंप बनाया हुआ था, उस कैंप में थे। और कैंप में जब ठीक ठाक कई दिन तक वहाँ रहते हैं, इतनी सुरक्षा और किसी की आसपास देखी नहीं जाती थी जितनी सुरक्षा इस बाबा के साथ रहती थी। लेडी कमांडर हों या फिर अन्य व्यक्ति हों, सबके हाथों में आधुनिक हथियार हों या बंदूकें हों, लेकिन ज़्यादातर लोग सुरक्षा में ही लगे रहते थे। और 10 फरवरी 2006 को जब यहाँ से कुंभ मेले से वो वाराणसी के लिए निकलते हैं तो रास्ते में एक जगह पड़ती है हड़िया, वाराणसी मार्ग पर। इनकी पांच गाड़ियों का काफिला होता है और पांच गाड़ियां जैसे चल रही हैं, ठीक एक गाड़ी बहुत तेज़ी से ब्लू कलर की आती है, मार्शल गाड़ी, और इन्हें पार करते हुए वो आगे मोड़ के सामने खड़े हो जाते हैं, यानी कि इस काफिले को रोक लेते हैं। अब इसके अंदर से आधुनिक हथियार निकलते हैं और वो गोलियां चलनी शुरू हो जाती हैं। वहाँ थोड़े से फासले से ही तो कुंभ का मेला चल रहा था। हज़ारों की संख्या में लोग थे जो देख रहे थे इस दृश्य को। गोलियां चलती हैं और गोली चलते चलते काफ़ी देर, काफ़ी वक्त निकल जाता है। आज तक कोई गिनती नहीं कर पाया कि कितने राउंड फायर किए गए थे, कितनी राउंड गोलियां चलाई गई थी। गोली चलती रहती है और ये बचने की सब लोग कोशिश भी कर रहे थे। कुछ बच जाते हैं और कुछ उन गोलियों के बीच में फंस जाते हैं। गोली चलती रहती है और चलने के बाद जब इत्मीनान हो जाता है, तसल्ली हो जाती है कि जिस जिसको हम मारने के लिए आए थे वो मर चुका है। बाबा होते हैं इसमें संत ज्ञानेश्वर, उनकी मौके पर ही मौत हो जाती है, लेकिन वो अकेले नहीं गए थे, उनके साथ में पूजा जो उनकी लेडी कमांडर होती है, पुष्पा, नीलम, गंगा, ओम प्रकाश, रामचंद्र, मिथिलेश, इस तरह से सात अन्य और मारे जाते हैं। कुल मिलाकर आठ लोगों की इसमें घटना स्थल पर ही मौत हो जाती है, बाकी लोग बच जाते हैं। ये मामला भी कोर्ट कचहरी में जाता है और पुलिस के पास तक बात पहुंचाई जाती है कि इस हत्याकांड को किसी और ने नहीं बल्कि चंद्रभद्र सिंह सोनू, साथ ही यशभद्र सिंह मोनू, इन दोनों लोग समेत चार लोगों ने हमला किया था। चार लोगों ने आधुनिक हथियारों से लगातार गोलियां चलाई थीं और ये इनमें से सोनू और मोनू जो होते हैं वो कोई और नहीं बल्कि इसौली के विधायक जिसको बम से मारा गया था इंद्रभद्र सिंह, इनके ही बेटे होते हैं। बताया जाता है इनमें से एक बेटा विधायक भी बन जाता है और वो अपने बाप की हत्या का बदला ले लेते हैं। फिर भी केस चलता है। केस चलने के बाद वो भी ठीक वैसे ही बाइज्जत बरी हो जाते हैं जैसे क्या डीएम साहब को जब संत ज्ञानेश्वर ने हमला करवाया था, मरवाया था, भले ही चाहे वो जेल में बैठे थे, 120 बी के मुलजिम थे, लेकिन ऊपरी अदालत उन्हें बाइज्जत बरी कर देती है, बे उनके ऊपर कोई भी ऐसा आरोप नहीं पाया जाता। तो ठीक सोनू और मोनू भी बाद में बच जाते हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट में फिर से अपील दायर की गई थी, लेकिन इसमें कुछ बाद में होता नहीं है और बाबा हमेशा का जो चैप्टर था हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। बाबा के बारे में बताया जाता है कि बाबा ने लगभग आठ से ज़्यादा मर्डर में इनका नाम आया था और पंद्रह से ज़्यादा अन्य अपराधों में इनका नाम शामिल हुआ था। तो बाबा ऐसे ही नहीं थे, अपने पीछे बहुत सारी संपत्ति छोड़ के चले गए थे जो इनके परिवार के लोगों के हिस्से में आती है। बाद में इनके परिवार के लोगों को भी बेदखल कर दिया जाता है। बाबा का नाम आज भी सोशल मीडिया पर लिया जाता है। बताया जाता है कि इनके नाम से कई फ़ैन फॉलोइंग पेज बने हुए हैं, कई यूट्यूब पर भी बने हुए हैं और आज भी बाबा को बड़ी संख्या में लोग प्यार करते हैं। बाबा सचमुच इतने ख़तरनाक थे या फिर हालात ने उन्हें ख़तरनाक बनाया, ये तो खैर पता नहीं, लेकिन जो भी होता है, चाहे डीएम साहब की हत्या हो या इन पर आठ अन्य मर्डर के आरोप हों या विधायक की हत्या हो, जो भी हुआ था पूरी कहानी में गलत ही हुआ था। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य भी किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आप लोगों को जागरूक करना है, आप लोगों को सचेत सचेत करना है। और जाते जाते आज इकराम मेवाती हैं, अलीगढ़ के रहने वाले, हेमराज मीणा हैं, राजस्थान के रहने वाले। आज इनको जन्मदिन की बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारकबाद। आप सब लोग अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।